आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए यकीनन इस घटना के बारे में जानकर आपका इंसानियत पर से भरोसा उठ जाएगा घटना की तस्वीर से ही इतनी पीडा जलक रही है आप खबर को पढ़ेंगे तो आपको शायद खुद से भी चर्ण होने लगेगी इस बेजबान जानवर ने दो साल तक जितनी आतना इंजहली होंगी आपको समझा जाएगा अब ज़रा सोचिए अगर ऐसा किसी इंसान के साथ हुआ होता तो देखने में यह विशाल कायम अगर मच ज़रूर है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि इसे दर्द नहीं होता बराबर उतना दर्द होता है जितना एक आम इनसान को होगा एक मीडिया रेपोर्ड के मताबिक यह मगर मच धीरे-धीरे मौत के मुह में समा रहा है दरसल यह मगर मच अब धंग से कुछ खा भी नहीं पाता ताज्यूब तो इस बात पर होता है कि दो साल तर्क लोगों ने इसे इस हाल में देखा फिर भी किसी का दिल नहीं पसी जा गौर तलब हो यह तस्वीर दो साल पहले की है लेकिन यहां घुमने आने वाले लोग बताते हैं कि उन्हें अब भी यह मगर मच नजर आता है ऐसे में क्या उसके मरने का इंतजार किया जाएगा नहीं न इंडोनेशिया के सेंट्रल सूलोसी नामक स्थान पर पलू नदी में इस मगर मच को अब एक बार फिर से देखा गया है एक परियटक ने इसका एक वीडियो भी फिल्माया है जिसकी मदद से इस मामले को दुनिया के सामने लाया गया ताकि इस मगर मच की जान बचाई जा सके इस मगर मच के लंबाई तकरीबन 13 फीट बताई जाती है झाल